हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study zone पर। दोस्तों, आप आरपीएससी को वाह वाह के तारीफ़ करिए, क्योंकि बेरोज़गार युवाओं की भावनाओं का इन पर कोई भी दबाव नहीं है। क्यों दोस्तों? राजस्थान की जो भर्तियां हैं वो भर्तियां तो पहले ही इतने लंबे समय में होती हैं और होने के बाद उम्मीदवारों की लाख कोशिशों के बाद भी एग्ज़ाम ली जा रही है, जिसको लेकर पहले ही बताया गया था कि इस एग्ज़ाम के अंदर धांधली होगी तो 100% ही होगी। पर दोस्तों, पेपर से दो दिन पहले ही ऐसी धांधलियां निकल कर आने लगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि राजस्थान पुलिस की तरफ से जो एसआई की पेपर होनी थी उसको लेकर यहाँ पर पाँच जिलों के अंदर धरपकड़ की गई है। यानी कि अभी पेपर हुआ भी नहीं और पेपर पहले ही यहाँ पर लीक होने की बातें होने लगी। आगे क्या होगा वो आप समझ रहे हैं। दोस्तों, राजस्थान सरकार से कैंडिडेट ने गुहार लगाई थी कि सर आप इस एग्ज़ाम को कुछ समय के लिए टाल दीजिए, क्योंकि इस एग्ज़ाम पर हमें संदेह है कि इस भर्ती में कहीं ना कहीं फर्जीवाड़ी होगी। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि जी राजस्थान की एक न्यूज़ आई है जयपुर से, और जयपुर के अंदर जो आर्टिकल में लिखा गया है उसे देखने के बाद सभी कैंडिडेटों को झटका लगा होगा। झटका इसलिए लगा होगा क्योंकि वो प्रयास कर रहे थे कि एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो, पर दोस्तों आज जो उनकी प्रयास है वो टूट चुकी। पर टूटने के बाद भी उन्हें कुछ उम्मीदवारों को उम्मीद था कि जो हमने पढ़ा है, हमने अपने नॉलेज के दम पर जो है एसआई की पोस्ट की यहाँ पर ज्वाइनिंग करेंगे। पर दोस्तों उससे पहले भी उनके पास ऐसी खबर आ गई कि जो उन्हें झटका दे दिया। पहले ही दोस्तों उनकी जो है क्षेत्र में एग्ज़ाम करानी थी, पाँच पाँच सौ छः छः सौ किलोमीटर दूर भेजकर, और इस न्यूज़ को देखने के बाद उन उम्मीदवारों को कितना बड़ा झटका लगा होगा आप भी देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि जयपुर की ये न्यूज़ है जिसमें कि बताया जा रहा है कि सब इंस्पेक्टर परीक्षा को लेकर राजस्थान एटीएस एसओ अलर्ट। यहाँ पर एडीसी अशोक राठौड़ ने दी जानकारी, संदिग्ध लोगों को लेकर एसओजी में धरपकड़। पिछले 12 घंटे में पाँच जिलों के अंदर 35 संदिग्ध को लिया गया हिरासत में। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि एक और इनका ट्वीट है, जयपुर, भरतपुर, दस्तवा, सीतक <clears throat> कोटा के लिए संदिग्ध किए गए हैं, जिसमें कि 13 से 15 तक आयोजित होनी थी एसआई भर्ती। दोस्तों अब इस भर्ती में आप क्या चाहते हैं, सरकारें क्या चाहती हैं? एग्ज़ाम होने से पहले पेपर लीक, ये पेपर लीक कैसे होता है? क्या आरपीएससी पेपर लीक करा रहा है? ये भी सोचने वाली बात है दोस्तों। जब इतनी हाई सिक्योरिटी के अंदर जब पेपर प्रिंट होती है जिसे रखा जाता है सील कर कर, आखिर वो पेपर लीक कैसे हो रही है? यहाँ पर यह सबसे बड़ी सोचनी है। राजस्थान की कोई भी भर्ती है सीधी तौर से होती नहीं है, और सीधी तौर से होती है तो उस पर कहीं ना कहीं विवाद, क्योंकि वो भी जानते हैं कि भर्ती प्रक्रिया पूरे कराएंगे तो भैया नौकरी देना पड़ेगा ना, नौकरी देना पड़ेगा तो तनख्वाह देना पड़ेगा ना। तो इस चीज़ को लेकर क्यों नहीं इस भर्ती को विवादित कर देते हैं कि पाँच साल तक इस भर्ती या कोर्ट में पड़ी रहे, आधे समय कैंडिडेट लड़ते रहें और हम मज़े लेते रहें। यहाँ पर ऐसी राजस्थान सरकार की नियमें हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैंडिडेट और गुस्सा थे एग्ज़ाम ना पोस्टपोन होने को लेकर। इस न्यूज़ को देखने के बाद उम्मीदवार और गुस्सा हो गए और जो यूट्यूब पर बना रहे हैं वो भी अलग से परेशान हो रहे हैं कि भाई तुम कर क्या रहे हो, आखिर क्या कर रहे हो। यह सबसे बड़ी समस्या है। दोस्तों, अभी तक जांच हुई है जिसमें कि अभी तक पूरे तरह से पुष्टि नहीं की गई है कि पेपर जो है आउट हुए हैं कि नहीं हुए हैं। सिर्फ धर पकड़ 35 कार्यालय को किया गया है, 35 को, कि जिसमें कि देखिए कि पेपर लीक कराने की सम यहाँ पर जो है समझौता थी कि पेपर हो सकती है, अनुमान थी कि लीक हो सकती है, पर अभी तक इनके हिसाब से पेपर सेफ है। उसमें कहीं ना कहीं संदेह थी, जो संदेह को दूर किया गया है। और जैसे ही अपडेट आएगी सबसे पहले आपको हमारे चैनल study zone के माध्यम से वो अपडेट मिल जाएगी। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।